Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. Indian Railway से vacancy notification release हुआ है, 3612 पदों पर भर्ती है और ये जो भर्ती है अप्रेंटिसशिप के लिए है। अगर आप Indian Railway से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड मिनिमम एज है 15 ईयर, 15 साल मिनिमम एज रखी गई है और अपर एज लिमिट क्या रहेगी वो हम आगे वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा। 3 इयर्स, 5 इयर्स पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो आपको अकॉर्डिंग टू कैटेगरी आपको 15 ईयर तक का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। Male and female both are eligible, female candidate भी अप्लाई करेंगी। एंड यहाँ पर कोई भी आपका एग्जामिनेशन नहीं होगा। जो आपका टेंथ में परसेंटेज रहेगा, जो आपका आईटीआई में परसेंटेज रहेगा, उसी के बेस पर मेरिट तैयार की जाएगी। ओके, सो चलिए इसका जो notification आया है मैं आपको उस पर सारे डाउट्स क्लियर करती हूँ। सो, ये जो वैकेंसीज या अप्रेंटिसशिप के लिए जो notification रिलीज़ हुआ है western Railway से आया हुआ है और यहाँ पर डेट आप देख रहे हैं 28 मई, ओपनिंग डेट है 28 मई 11 बजे से स्टार्ट हो जाएंगे एंड क्लोजिंग डेट रहेगी 27 जून। अट्ठाईस अट्ठाईस मई से लेकर के आप 27 जून तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। And R R C W R zero one two thousand twenty two apprenticeship date, so यहाँ पर आप notification नंबर भी देख रहे हैं। अब यहाँ पर W W W dot R R C W R dot com पर जाकर के आप इसमें ऑफिशियल साइट पर इस पर ऑनलाइन अप्लाई करना है आपको, सो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। टोटल vacancy आप देख रहे हैं 3612। Western Railway invite online applications from interested applicants for engagement as act apprentices against the 3612 slots. Eligibility conditions देखेंगे, एज क्राइटेरिया, इसकी जो लास्ट डेट है 27 जून 2022 पर देखी जाएगी। And the applicants should have complete 15 year of age, कम से कम 15 साल आपकी एज आपकी कंप्लीट हो। अपर एज लिमिट 24 ईयर है एंड ये जनरल कैंडिडेट के लिए रिलैक्सेशन मिलेगा। S C S T O B C candidate के लिए 5 ईयर्स का एंड यहाँ पर दिया गया in case of S C S T applicants and 3 year in case of OBC. तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 इयर्स का रहेगा, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 इयर्स का रहेगा एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 10 इयर्स का रिलैक्सेशन है। एक्स सर्विसमैन के लिए भी रिलैक्सेशन यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर बर्थ डेट आपका ईयर वगैरह दी गई है तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। इसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपका सबसे पहले तो टेंथ पास होना ज़रूरी है। टेंथ या आपने इन ten plus two examination system से आपने टेंथ पास किया हो, मिनिमम 50% मार्क्स के साथ इन एग्रीगेट है। एंड टेक्निकल क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए, या तो आपने आईटीआई सर्टिफिकेट आपके पास हो, एनसीवीटी या एससीवीटी किसी से भी आपने किया हो, आप इसके लिए एलिजिबल हो सकते हैं। अब यहाँ पर ट्रेड्स देखेंगे तो फिटर के लिए vacancy है, वेल्डर के लिए turner, machinist, carpenter, painter, mechanic diesel, mechanic motor vehicle, programming system, administration and assistant, Pipe fitter, plumber, draughtsman civil, stenographer, mechanic L T and cable, mechanic refrigeration and AC, wireman, electronics mechanic and electrician. So यहाँ पर ये दिया गया है, आप इसमें आईटीआई ट्रेड्स दिए गए हैं, आप इसमें से अगर आपके पास है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस अभी हम देख लेते हैं। इसमें एप्लीकेशन फ़ीस हंड्रेड रुपीज़ है, नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फ़ीस है। ये जनरल कैंडिडेट के लिए रहेगा, मेल कैंडिडेट के लिए OBC and general male candidate जो रहेंगे उनके लिए हंड्रेड रुपीज़ है। अगर आप एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी या वुमेन कैंडिडेट हैं तो आपके लिए एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी होगी, ऑनलाइन ही आपको यहाँ पर एप्लीकेशन भी पे करना होगा। ओके, सो अभी आप इससे रिलेटेड देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर, इसका मेरिट बेस पर रहेगा। ट्रेनिंग पीरियड आपकी वन ईयर की रहेगी। वन ईयर में आपको ये स्टाइपेंड कितना दिया जाएगा वो यहाँ पर नहीं, नहीं बताया गया है। गवर्नमेंट रूल्स के अकॉर्डिंगली जो भी रहता है वो आपको पे किया जाएगा। ओके, सो अगर आप एक साल की ट्रेनिंग है, अप्रेंटिसशिप अगर आप करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल यहाँ पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है नोटिफिकेशन में। सो अगर आप इसमें एलिजिबल हो और इंटरेस्टेड हो अप्लाई करने के लिए, एक बार आप नोटिफिकेशन चेक जरूर चेक कर लीजिएगा। ओके, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिए। Thank you.